नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश के हर गरीब को मिल रहा है मकान और ज़मीन का पट्टा, तो आप भी जुड़वा ले इस लिस्ट में नाम। तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में बहुत जल्द विधानसभा चुनाव शुरू होने वाले हैं और जो है सत्ताधारी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान इस बार भी चुनाव में बने रहने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। हर दूसरे दिन सीएम शिवराज प्रदेशवासियों और सरकारी कर्मचारियों के लिए कोई ना कोई योजना या फिर बड़ा ऐलान करते रहते हैं। हाल ही में शिवराज सरकार ने अतिथि शिक्षकों के लिए बड़ी घोषणा की, जिसमें उन्होंने उनके वेतन को दुगना कर दिया है दोस्तों। जिसको नौ हज़ार मिलता था उसको अट्ठारह हज़ार रुपये मिल रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गरीब परिवारों को भी बड़ी सौगात दी है। जी हाँ दोस्तों, भोपाल में आयोजित दीनदयाल रसोई योजना के तीसरे चरण को शुरू करते हुए प्रदेश के गरीब और ज़रूरतमंद नागरिकों को पाँच रुपये में भरपेट भोजन देने का ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि दीनदयाल रसोई योजना के तीसरे चरण में छियासठ नगर पालिकाओं में स्थायी रसोई केंद्रों की शुरुआत की, जिसे मिलाकर अब प्रदेश में एक सौ छियासठ दीनदयाल स्थायी रसोई केंद्र हो गए हैं। हर गरीब को मिलेगा ज़मीन का पट्टा। तो ये जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में नगरीय क्षेत्रों के अड़तीस हज़ार पाँच सौ पाँच आवासीय पट्टों जो है पट्टा भी प्रदान किया है और ये भी ऐलान किया है कि प्रदेश में कोई परिवार ज़मीन और आवास के बगैर नहीं रहेगा, चाहे वह गरीब शहरी हो या जो है ग्रामीण, उसे सभी तरह का लाभ प्रदान किया जाएगा। इसके लिए जो भी गरीब परिवार जिनके पास रहने के लिए जगह नहीं है वो रह रहे हैं और वहाँ का पट्टा नहीं है, तो आप चिंता ना करें। मुख्यमंत्री ने ऐसे ही परिवारजनों के लिए इस नए सौगात को लेकर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री आवास योजना की शुरुआत होगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी गरीब परिवारों और ये आश्वासन दिलाया कि जिन परिवारों के पास रहने के लिए जगह नहीं है उनकी व्यवस्था मामा करेगा। इसके लिए उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा चल रही पीएम आवास योजना के तहत जिन हितग्राहियों का आवास नहीं बन पा रहा है उसकी जांच होगी और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं अपने प्रदेशवासियों के लिए जो है मुख्यमंत्री आवास योजना की शुरुआत करूंगा, जिसके तहत सभी और गरीब परिवार को योजना के तहत घर दिए जाएंगे। और दूसरी बात जो कही, लाडली बहनों को फ्री प्लॉट सत्ताईस अगस्त रक्षाबंधन उपहार वितरण समारोह के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपनी लाडली बहनों को बहुत से उपहार दिए। इनमें से एक ये भी है कि जिन लाडली बहनों के पास रहने के लिए घर नहीं है या फिर उनके नाम पर कोई ज़मीन नहीं है तो उनको अब रहने के लिए फ्री प्लॉट की सुविधा जो है भाई शिवराज सिंह चौहान द्वारा करवाया जाएगा। तो ये कुछ वादे किए हैं, आश्वासन दिया है। तो दोस्तों खड़े उतरते हैं कि नहीं उतरते हैं देखते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।